जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। दोस्तों हम आपके लिए मेगा स्पीड टेस्ट लेके आ चुके हैं। सारी की सारी जो डिवाइस है हमारे पास फाइव डिवाइस, ये अंडर ट्वेंटी के डिवाइस है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सेलिंग डिवाइस है। इन डिवाइस का रिगार्डिंग दोस्तों यहाँ पे हम आपके लिए CPU Throttling Test लेके आ गए हैं, जिससे कि आपको इस डिवाइस की CPU Throttling के बारे में पता चल जाएगा कि इसका सीपीयू कितने अच्छा काम करता है, कितना बेकार काम करता है। और साथ में दोस्तों Antutu Benchmark स्कोर भी हम चेक कर लेंगे इन डिवाइस का। तो यहाँ पे तो सबसे पहले नंबर की device Realme 10 Pro 5G device है, जो कि S D six ninety five six N M processor के साथ में लॉन्च हुई थी। सेकेंडली यहाँ पे लेटेस्टली लॉन्च हुई Narzo N55 डिवाइस है, जो कि Helio G eighty eight twelve N M processor के साथ लॉन्च हुई है। And third device Realme 10 4G device है, जो कि जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर के साथ में लॉन्च हुई है। ये सिक्स एन एम प्रोसेसर है। और लेटेस्टली यहाँ पे Vivo T2x 5G device launch हुई है Dimensity 6020 प्रोसेसर के साथ, सेवन एन एम प्रोसेसर है। लास्ट में दोस्तों Poco M5 डिवाइस है, जो कि Helio G ninety nine processor के साथ में लॉन्च हुई थी। यहाँ पे दोस्तों देखते हैं कि कौन सा mobile CPU Throttling Test में सबसे आगे रहता है और किसका Antutu Benchmark स्कोर हमें सबसे ज़्यादा मिलता है।
तो दोस्तों चैनल पर नया हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम CPU Throttling Test करने वाले हैं। इस टेस्ट में मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं। स्टार्ट के बटन पे हमने टैप कर दिया है, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड भी हमने किया है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि CPU Throttling Test से आपके मोबाइल का जो सीपीयू है, जो प्रोसेसर है, उसे कितना स्ट्रगल करना पड़ता है अगर आप गेमिंग मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, इस बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। जो ग्रीन ग्राफ आता है ये काफ़ी बेटर रहता है, फिर येलो, और अगर सबसे ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस मिल रहा है तो रेड यहाँ पे आपको लाइन देखने को मिलती है। तो भाई थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड किया, ऑलमोस्ट रिजल्ट आ चुका है। स्टॉप के बटन पे हम यहाँ पे टैप कर देते हैं, देखते हैं सबसे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको जो पोको डिवाइस है एम फाइव इसमें देखने को मिलता है। आप देख सकते हो 92% मिल रहा है और यहाँ पे ऑलमोस्ट ग्रीन लाइन है। सेकेंडली दोस्तों यहाँ पे Realme 10 Pro में आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, 90% तक यहाँ पे आपको स्कोर मिलता है। एंड यहाँ पे थर्ड में हमारा Realme 10 डिवाइस आता है जो कि 68% के साथ आता है। एंड फोर्थ में Narzo N55 जो कि 85% के साथ में आता है। एंड यहाँ पे लास्ट में आप देख सकते हो Vivo T2x 5G device 79% के साथ में सबसे लास्ट फाइव पोजीशन मिलती है इसको। और इसमें Dimensity 6020 लेटेस्ट वाला जो प्रोसेसर है ये मिलता है। तो भैया यहाँ पे सेवन एन एम प्रोसेसर है बट लास्ट स्कोर आ रहा है यहाँ पे। इससे पहले भी हमने इसका टेस्ट किया है और इसी तरह का स्कोर देखने को मिलता है। आप देख सकते हो येलो लाइन आपको बहुत सारी इसमें देखने को मिलती है और ग्राफ भी नीचे जा रहा है। तो परफॉर्मेंस दोस्तों यहाँ पे सबसे बेटर आपको पोको में मिलता है, एम फाइव में, फिर रियलमी की सारी डिवाइस में, और सबसे लास्ट जो आपको पोजीशन मिलती है वीवो की। अब दोस्तों बात करते हैं Antutu Benchmark स्कोर की।
तो भाई इसमें सबसे टॉप पोजीशन में हमारा Realme 10 Pro 5G device है, जिसमें आप देख सकते हो S D six ninety five processor है, अबव 4 लाख स्कोर यहाँ पे मिल जाता है। और सेकंड और थर्ड पोजीशन इक्वल ही हम मान सकते हैं Realme 10 और Poco M5 जिसमें जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर है और स्कोर आप देख सकते हो three lakh seventy seven seventy eight thousand के आसपास मिलता है। एंड थर्ड में यहाँ पे वीवो का नंबर आता है Dimensity 6020 प्रोसेसर जो कि अबव 3 लाख स्कोर लेके आ जाता है। और लास्ट में जी एटी एट जो कि Narzo N55 में है, इसमें आपको 2.5 लाख के ऊपर का स्कोर मिल जाता है। तो सारी डिवाइस के स्कोर काफ़ी अच्छे हैं प्राइस के अकॉर्डिंग। Realme 10 Pro जो है ये ट्वेंटी के के आसपास मिल जाता है और बाकी सारी डिवाइस है अंडर 15 के आपको मिल जाती है। इन सारी डिवाइसेस के दोस्तों हमने टी प्रीव्यू चैनल पे अपलोड किए हैं, कंपैरिजन टेस्ट, कैमरा टेस्ट, सारे कुछ टेस्ट आपको इन सारी डिवाइस के चैनल पे मिल जाएंगे। चेकआउट जरूर से करेगा। कोई डाउट, कोई क्वेश्चन इन डिवाइस के रिगार्डिंग अगर आपके माइंड में चल रहे हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नीचे टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उसे ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।